आज मैं आपके साथ बहुत ही useful kitchen tips and tricks share करने जा रही हूँ, जो मेरे बहुत काम आते हैं और उम्मीद करती हूँ कि ये आपके भी बहुत काम आएंगे और ये आपके काम को आसान बना देंगे। टिप नंबर फर्स्ट, ये टिप है हरे धनिए की चटनी के बारे में। जब हम हरे धनिए से चटनी बनाते हैं तो चटनी का कलर थोड़ा डार्क हो जाता है, हल्का ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है, ऐसा कलर नहीं आता जैसा कि हम रेस्टोरेंट वगैरह में हरे धनिए की चटनी खाते हैं। अगर आपको लाइट कलर की, जैसी आप रेस्टोरेंट वगैरह में चटनी खाते हैं ना, जो सैंडविच के साथ मिलती है, वैसी चटनी चाहिए तो आपको चटनी पीसते समय इसमें पानी नहीं डालना है जार में, आपको डालनी है आइस क्यूब्स, तो आपकी चटनी बहुत ही अच्छे कलर की बनके तैयार होगी। टिप नंबर टू, ये है शिकंजी के बारे में। ज़्यादातर जब हम लोग गर्मियों में धूप में बाहर से आते हैं तो हमें लगता है कि हमें बनी बनाई फटाफट से शिकंजी मिल जाए। तो इसके लिए अब आपको क्या करना है कि देखिए, जिस दिन भी आपके पास टाइम हो, छुट्टी हो, उस दिन आप एक बर्तन में पानी गर्म कीजिए और इसमें थोड़ी चीनी डाल दीजिए और अब इसे अच्छे तरीके से चम्मच से मिक्स कर दीजिए। चीनी गर्म पानी में बहुत ही जल्दी घुल जाती है बजाय नॉर्मल पानी के। तो अब यहाँ पर ये देखिए, चीनी बहुत ही आसानी से घुल चुकी है। तो अब आपको क्या करना है, इस पानी को ठंडा कर लेना है। ठंडा कर लेते हैं इसे। और अब जब पानी ठंडा हो जाएगा ना, तो आपको इसमें ऐड करना है नींबू का रस। तो इस तरीके से छलनी से छान कर आप इसमें नींबू का रस ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं थोड़ी ही मात्रा में शिकंजी बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा बनाकर इस तरीके से ही स्टोर करके रख सकते हैं। तो अभी मैं आपको बताऊँगी कि आपको इसे स्टोर कैसे करना है। तो यहाँ पर मैंने इसमें नींबू का रस डाल दिया और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच काला नमक। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे इसे। शिकंजी में काला नमक ज़रूर डालना, क्योंकि शिकंजी का असली मज़ा काला नमक मिक्स करने पर ही आता है। अब ये हमारा शिकंजी वाला पानी हो चुका है तैयार। तो अब आपको लेनी है एक आइस ट्रे और इसमें आपको ये शिकंजी वाला पानी डाल देना है। इस आइस ट्रे को इससे फिल कर देना है। तो यहाँ पर ये शिकंजी वाला पानी हमने डाल दिया है और अब इस ट्रे को आपको रखना है फ्रीज़र में। छः सात घंटे के लिए आप इसे फ्रीज़र में रख दीजिए। और यहाँ पर ये छः सात घंटे बाद ये शिकंजी वाले आइस क्यूब्स तैयार हो चुके हैं। तो अब आप जब भी गर्मी में धूप में बाहर से आएँ तो आपको चीनी घोलना, नींबू मिक्स करना, ये सब नहीं करना पड़ेगा। अब आपको बनी बनाई शिकंजी फटाफट से मिलेगी। तो बस दो आइस क्यूब निकालिए, ग्लास में डालिए, पानी डालिए और अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए। और अब ये ठंडी ठंडी शिकंजी आपकी तैयार है। तो इन गर्मियों में आपको इसी तरीके से अब शिकंजी को एंजॉय करना है। बाहर से आने पर अब आपको परेशान नहीं होना है। टिप नंबर थ्री, ज़्यादातर हम सभी अपने घर में पूरी, कचौरी, पकौड़े वगैरह बनाते हैं और उन्हें जब हम फ्राई करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ऑयल सोख लेते हैं और फिर वो इतने टेस्टी नहीं लगते और बहुत ही ऑयली हो जाते हैं। तो अब आपको क्या करना है, कढ़ाई में ऑयल गरम करना है और जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें आपको थोड़ा सा नमक डाल देना है और इसे मिक्स कर देना है। अब इस ऑयल में आप पूरी, कचौरी, पकौड़े कुछ भी फ्राई कीजिए, वो बिल्कुल भी ऑयल नहीं सोखेंगे और बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। तो बहुत ही यूज़फुल टिप है ये। टिप नंबर फोर, ये टिप है चीनी के बारे में। हम सभी अक्सर अपने घर में जिन डब्बों में चीनी रखते हैं उनमें चींटियाँ हो जाती हैं। तो चीनी को चींटियों से बचाने के लिए आपको क्या करना है, आपको लेनी है कुछ लौंग। ये इजीली आपको अपने घर में मिल जाती हैं लौंग, और आपको चीनी के डब्बे में ये लौंग डाल देनी है और आपको इन्हें चीनी में मिक्स कर देना है। तो इस तरीके से डब्बे में इन लौंग को मिक्स कर दीजिए और ऊपर से भी आप थोड़ी सी लौंग डब्बे में डाल दीजिए और अब आप ढक्कन बंद कर दीजिए और इस डब्बे को रख दीजिए। कभी भी आपकी चीनी में चींटियाँ नहीं होंगी, सालों तक सुरक्षित रहेगी। टिप नंबर फाइव, ये टिप है कढ़ी के बारे में। ज़्यादातर हम सभी लोग अपने घर में कढ़ी बनाते हैं, लेकिन कढ़ी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आप कैसे बना सकते हैं, मात्र दो चीज़ें इसमें डालकर वो मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, जब आपकी कढ़ी इस तरह पूरी तरीके से बन जाए तब आपको क्या करना है, एक चम्मच लेनी है कसूरी मेथी और इसे आपको ड्राई रोस्ट कर लेना है। लो फ्लेम पर हम इसे रोस्ट करेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे। हमें इसे रोस्ट करना है, जलाना नहीं है, तो इसलिए लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करें। देखिए, कढ़ी आप सभी जैसे अपने घर में बनाते हैं ना वैसे बना लीजिए। जब ये उबल जाए अच्छी तरीके से, धीमी धीमी गैस पर अच्छे से बन जाए, तब आपको ये काम करना है। देखिए, अब ये जो कसूरी मेथी है ना, ये रोस्ट हो चुकी है। तो अब आप इसको थोड़ा ठंडा कर लीजिए और हाथों में लेकर इस तरह क्रश कीजिए और अब आप इसे कढ़ी में डाल दीजिए। ये कढ़ी इस समय बन चुकी है। तो मैंने अब यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, लेकिन कढ़ी बहुत गर्म है, बस अभी अभी मैंने गैस का फ्लेम ऑफ किया है। कसूरी मेथी डाल दी, मिक्स कर दिया। अब दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, एक चौथाई चम्मच मैंने ये हींग लिया है और हींग में डाल देना है आपको थोड़ा सा पानी और अब इसे आपको मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर ये हींग वाला पानी तैयार हो गया। अब जब कढ़ी बन जाए, जब आप गैस बंद कर दें, तब आपको ये हींग वाला पानी इस कढ़ी में डालना है। देखिए इस तरीके से। तो इस तरह आपकी जो कढ़ी है ना बहुत ही टेस्टी बनेगी। कढ़ी छौंकते समय हींग नहीं डालना है, लास्ट में इस तरीके से हींग डालनी है और इसे मिक्स कर देना है। और अब देखना आप कढ़ी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आएगा। तो ये टिप ज़रूर आप यूज़ करिए। टिप नंबर सिक्स, ये टिप है दाल के बारे में। ज़्यादातर हम लोग जब अपने घर में दाल को स्टोर करते हैं तो कुछ दिनों बाद ही हमें ये देखने को मिलता है कि दाल के डब्बों में कीड़े हो गए, दाल में घुन लग गया, दाल ख़राब हो गई। तो अब आप दाल को लंबे समय तक स्टोर कर सकें और आपकी दाल ख़राब ना हो, इसमें कीड़े ना लगें और घुन ना लगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है सरसों का तेल।
और आपको दाल के डब्बों में इस तरीके से सरसों का तेल डाल देना है। मैंने एक एक चम्मच सरसों का तेल डाला है इसमें और अच्छी तरीके से तेल को दाल में मिक्स कर देना है। आपको यहाँ पर केवल सरसों का ही तेल लेना है, कोई और तेल आपको नहीं लेना है। तो मस्टर्ड ऑयल ही डालना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो हमने दोनों ही डब्बों में तेल को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब बस आपको क्या करना है, ये जो डब्बे हैं इनका ढक्कन बंद करना है और अब आप इस दाल को सालों तक स्टोर कर सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी कीड़े नहीं लगेंगे, बिल्कुल भी घुन नहीं लगेंगे। जब भी आपको दाल बनानी हो, डब्बे से दाल निकालिए, अच्छी तरीके से चार पांच बार वॉश कीजिए और दाल को बनाइए। आप भी इस टिप को अपनाकर अपने kitchen की दाल को सुरक्षित रख सकते हैं, उन्हें कीड़े और घुन से बचा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम इस तरह की छोटी-छोटी tips and tricks को फॉलो करें तो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत ही आसान हो जाती है। तो अगर आपको मेरे ये tips and tricks पसंद आ रहे हों तो इन्हें लाइक ज़रूर कर देना, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर देना ताकि वो भी इनके बारे में जान सकें। अब टिप नंबर सेवन है हमारी बिस्किट के बारे में। ज़्यादातर हम सभी अपने घर में बिस्किट लाते हैं और जब हम बिस्किट का पैकेट खोलते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि सारे बिस्किट हम एक बार में ही ख़त्म कर दें। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक दो बिस्किट काम में आ जाते हैं और बाकी के बिस्किट बच जाते हैं और ऐसे में जब हम इन बिस्किट को किसी डब्बे में रख देते हैं तो ये सील जाते हैं, एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं रोटी जैसे, और फिर ये खाने में अच्छे नहीं लगते, घर में कोई इन्हें नहीं खाता। तो अब आपको क्या करना है, कोई भी एक डब्बा ले लीजिए और उसमें थोड़ी सी चीनी डाल दीजिए और उसमें अब आप ये बिस्किट रखिए। अब आप डब्बे का ढक्कन बंद कर दीजिए और इन बिस्किट को अब आप कितने भी दिन तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे, बहुत ही करारे बने रहेंगे। तो अगर आपको मेरे ये tips and tricks पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलना। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें।